स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Yojna gyan4u में, जहां हम आपके लिए सरकार द्वारा लाई गई योजनाओं की जानकारी देते हैं और उनकी अपडेट आपके साथ लगातार साझा करते हैं। साथ में हम आपको सरकारी नौकरियों के बारे में बताते हैं जो आपके काम आ सके। आज हम आपके लिए लेके आए हैं PM Awas Yojana, जो कि Pm aawas yojana को लेकर सरकार ने एक बड़ा ऐलान किया है जिसका सभी पर असर पड़ सकता है। इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो आप हमारे इस चैनल को यहां से सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन की घंटी जरूर दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी तुरंत मिल सके। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप यहाँ से लाइक करें, अगर आपको वीडियो अच्छी ना लगे तो यहाँ से अनलाइक भी कर सकते हैं। पीएम आवास के लाभार्थी हैं अगर आप, तो ये खबर जरूर है आपके लिए। सरकार ने पीएम आवास को लेकर एक बड़ा ऐलान किया है। सरकार ने इस ऐलान के बाद आप सभी को फायदा मिलेगा। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण को 2024 तक जारी रखने की मंजूरी मिल गई है। आइए जानते हैं लेटेस्ट अपडेट। गौरतलब है कि सरकार ने Pm Aawas yojana ग्रामीण के तहत दो पॉइंट पचानवे करोड़ पक्के मकान अलॉट करने का लक्ष्य रखा है। अब तक लगभग दो करोड़ पक्के आवास बनाकर दिए गए हैं, लेकिन अगर अब भी कई ऐसे परिवार बाकी हैं जिन्हें ध्यान में रखते हुए प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण को 2024 तक जारी रखने की मंजूरी दी गई है। इससे लाखों ग्रामीणों को बड़ा फायदा होगा। सरकार की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार इस योजना में केंद्र सरकार का कुल खर्च एक लाख तैंतालीस हजार सात सौ बयासी करोड़ रुपए होगा और इसमें नाबार्ड को लोन के इंटरेस्ट पेमेंट के लिए अठारह हजार छह सौ छिहत्तर करोड़ रुपए शामिल हैं। दरअसल सरकार इस योजना के जरिए पहाड़ी राज्यों को भी 90% और 10% के आधार पर पेमेंट करती है, जबकि बाकी केंद्र और राज्यों का 60% और 40% पेमेंट होता है, जबकि केंद्र शासित प्रदेशों में सरकार 100% पैसे खर्च करती है। गौरतलब है कि सरकार स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत शौचालय बनाने के लिए बारह हजार रुपये देती है, जो भवन निर्माण के अलावा दिया जाता है। इस योजना के तहत हर परिवार के लिए पक्का मकान, पानी, बिजली और शौचालय उपलब्ध करवाने का सरकार का संकल्प पूरा हो रहा है। आशा करते हैं कि आपको हमारी ये दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी और ऐसी जानकारियों के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये जानकारी मिल सके और वो भी इस योजना का फायदा ले सकें। धन्यवाद।